कैसे हैं आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे और आप सभी का welcome है morning किस वीडियो में बात करेंगे crypto market के बारे में bitcoin के बारे में और क्या important updates है और आज का दिन बहुत important है आप सब को पता होगा तो बात करेंगे market की लेकिन उससे पहले आप सभी को very good morning अगर आप देखोगे Bitcoin के जो हाल चल रहे हैं वह 29,800 डॉलर के हैं यहां पर लो भी Bitcoin हमको दिखाए हैं जैदा अभी volatility नहीं है लेकिन जैसे जैसे दिन ढ़लेगा जैसे जैसे CPI data का जो नंबर है उसके आने का time नजदीक आएगा वैसे वैसे volatility आपको देखने को मिलेगी तो अगर आप देखो कल Bitcoin 30,000 पर टिका हुआ था 30,550 के भी high लगा दिए 550 तक मोच गे level लेकिन वहां से हम सीधा आ चुके हैं अभी 29,968 पर अभी जो है 29,900 डॉलर्स पर Bitcoin चल रहा है 29,800 के low लगाए है और ये आपको दिखेगा volatility क्यों क्योंकि आज का दिन बहुत important है बहुत बड़ा दिन है आज का दिन आज तीन ऐसे event होने वाले हैं जो market के लिए बहुत ज़रूरी है उसके बारे में हम बात करेंगे ठीक है ये current situation है Bitcoin की अभी भी कहीं न गहीं 29,000 डॉलर का level not a bad level ठीक है लेकिन pump dump हमको देखने को मिलेगा आज ठीक है सब चीजें depend करती है CPI data पे इस बार CPI data कितना आएगा कि पिछले 5 महिनों से जो data आ रहा है वो Bitcoin को pump कर रहा है लेकिन क्या इस बार वो जो situation है उस पे full stop लगेगा या इस बार भी वही momentum continue रहेगा CPI data के गिरनेगा क्योंकि अगर वो कम आता रहेगा तो definitely Bitcoin pump करता रहेगा तो बिलकुल आज जो तीन event रहेंगे उनके उपर जो नज़र रहेगी वो बहुत खास नज़र रहेगी क्यों क्यों क्योंकि बहुत जरूरी है आज है 12 April आज ही आने वाले CPI data ठीक है इवनिंग में तयार रहेगा FOMC meeting minutes भी आज ही release होने वाले है CPI के साथ-साथ FOMC का तड़का भी हमको देखने को मिलने वाला है तो market में अच्छी खासी उथल-थल आपको देखने को मिल सकती है क्योंकि CPI data के साथ-साथ FOMC meeting minutes भी है और साथ के साथ Ethereum का सबसे बड़ा अपग्रेड शंगाई अपग्रेड जी हाँ जिसका wait हम March मन से कर रहे हैं क्योंकि March में होने वाला था लेकिन April पे बात आ गई और आज finally वो डेट है जब Ethereum का शंगाई अपग्रेड भी आने वाला है तो यह तीन इवेंट्स है जो आज के लिए बहुत important है जो market को अच्छा खासा impact कर सकते हैं तो तयार रहेगा इवनिंग में जो भी डेटा आएगा CPI डेटा सबसे पहले टेलिग्राम चनल पे मिलेगा लिंक्स डिस्क्रिप्शन में जॉइन जरूर से जरूर कीजिए और जहां तक मैं बात करता हूँ CPI डेटा की इस बार जो CPI डेटा expected होगा वो 5.2% होगा इतना आता है या इससे कम आता है तो और भी मज़ा आने वाला market के अंदर आपको एक अच्छी खासी rally देखने को मिल सकती है Bitcoin की जो 32,000 तक भी जा सकती है आज ही 32,000 भी टच हो सकता है न लेकिन FMC minutes भी है उसका भी ध्यान रखना है आपको लेकिन अगर आप देखो जून ये आप देखो जुलाई में डेटा आया जून मन्त का CPI ये 2022 का डेटा है तब हम चल रहे थे पीक के उपर पीक समझ तो 9% तक CPI डेटा पहुँच गया था पिछले 9 महीनों के अंदर हम करते करते 9 महीनों से कहां आ गए 9% से 6% पे आ गए अब अगर 6% से भी कम आता है तो बहुत अच्छा नंबर रहेगा है ना इस बार अगर अच्छा कासा नंबर नीचे आता तो फिर से आपको मार्केट बुलिश दिखने वाला है ठीक है क्योंकि CPI डेटा कहीं ना कहीं help करेगा बिटकोईन को लेकिन अगर बढ़के आया तो फिर आपको जो situation है वो आपको नीचे जाती हुई भी दिख सकती है तो TRC20 आज आउट परफॉर्म एथिरिम एоль सी टंटी इंटर्म्स ओफ सर्च पॉपुलेरिटी तो अगर हम बात करते हैं इथीरिम की और्सी 20 नेटवर्क की उसके मुकाबले TRC20 network भी काफी strong इस टाइम पर बना हुए हम यह नहीं कह सकते कि जो Tron का network है यह Tron ecosystem है वो धराशाई हो गया नहीं अभी भी Tron के ecosystem में जाना है भले ही coin अभी pump नहीं कर रहे है TRX की बात कर लूँ BitTorrent है ना Tron के ecosystem के जाथ बहुत सारे coins जुड़े हुए लेकिन ecosystem मजबूत है search popularity के मामले में अगर हम बात कर ले तो Google Trend का यह चार्ट भी बता रहा है Ethereum के साथ साथ TRC20 का भी दबदबा बना हुआ है next हम बात करेंगे बड़ी important Elon Musk Twitter को लेके बहुत कुछ कर रहे हैं और आके भी करने वाले हैं Twitter becomes X Corp as Musk merge it with everything app the billionaire owner has in the past suggested that buying Twitter would be an excellent for creating X तो यहाँ पे अगर आप देखोगे एक बहुत बड़ा step यहाँ पे आप tweet भी एक देख सकते हो X है ना और social media users have left एक चीज समझे लो कि जो Elon Musk है वो बहुत कुछ कर रहे हैं Twitter को लेके जब से वो Twitter के boss बने आप जो Twitter पे changes आपने देखे हैं वो हट के changes हैं है ना तो हम बात कर रहे हैं Elon Musk की Elon Musk definitely बहुत बड़े changes कर सकते हैं Twitter पे आने वाले टाइम में यह भी हो सकता कि Twitter के जरीए crypto buy sell की जा सके ऐसा कोई system भी Elon Musk कर सकते हैं Elon Musk है तो कुछ भी कर सकते हैं ठीक है अगर करेंगे तो डेफिनिटली dodge coin के लिए अच्छे plans हमको future में देखने को मिलेंगे तो dodge coin के लिए यही है कि आप hold करें ठीक है जब market 2022 में गिर रही थी तो लोग क्या हो रहे थे sell करके निकल रहे थे game से out हो रहे थे और बहुत सारे लोग game से out हो चुके है means बहुत सारे लोगोंने 2022 में loss book किया अपनी crypto sell की और निकल गए अब उनके लिए 30,000 bitcoin पहुँच चुका है उनके लिए किसी काम का नहीं है Google Trend का data यहां पर क्या बता रहा है शोज bitcoin search interest search this week amid 10 month high bitcoin ने 30,000 के level लगा है तो bitcoin का search google search आप देखोगे वह level भी बढ़ गया यहां पर Google Trend का data बता रहा है according to worldwide data from Google Trend the search of term bitcoin has reached a score of 93 out of 100 in the last seven days पिछले साथ दिन में जो high level पहुँच चुकी है कि bitcoin के बारे में अब लोग यह सर्च कर रहे है सबसे बड़ी गलती लोग यहीं पर करते हैं कि जब market 2 पर जाती है अभी अगर हम बात करें कल को यही bitcoin एक लाख डॉलर जाएगा तो आप इमेजिन नहीं कर सकते सर्च तो भूल जाएए सर्च तो टॉप पर रहेगी लेकिन नए नए लोगों की कितनी इंट्रीज होने वाली है हर पुलरें में लाखों लोग आएंगे ठीक है और यह 2021 में भी हमने देखा था इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है अगले पुलरें में भी लोग आने वाले है जब वो देखेंगे कि bitcoin एक लाख डॉलर पहुच चुका है bitcoin का प्राइस बढ़ लोग जो होते हैं नए लोग होते हैं नई एंट्रीज होती है उनको इतना पता नहीं होता मार्केट के बारे में फिर वो फस जाते हैं उपर और उसके बाद जो बीर रन आता है जैसे 2020 में उन्हें देखा फिर वैसे सीन क्रियेट होता लेकिन अभी मोमेंटम वापीस आ रह आएंगे यहां पर आप देखो बिटकोई ने 30,000 डॉलर के लेवल हिट कर लिए बहुत सारे लोग अभी जैदा पुरानी बात नहीं है अभी अगर हम 2022 में चलें जब नवेंबर मन्थ में FTX दिवालिया होई 15,000 पर बिटकोई चल रहा था तो बहुत सारे एक्सपर्ट नि कि यह हो गया वह हो गया बिटकोई और भी नीचे जाएगा कुछ तो यहां पर प्रेडिक्शन हमने यह भी देखे कि जो 500-600 बिलियन डॉलर मार्केट कैप उस टाइम पर 700 के करीब आ चुका था क्रिप्टो मार्केट का तो कुछ प्रेडिक्शन ऐसे थे एक्सपर्ट के कि भईया 200 बिलियन डॉलर आएगा 300 बिलियन डॉलर जाएगा है ना पूरा मार्केट अब खतम होने वाला है लेकिन अगर आप देखो वहां से मार्केट ने कितना बड़ा गेम चेंज किया है जब मार्केट गिर रही थी जब जब मार्केट क्रैश हुई तब तो बहुत ज़ अगर गिरती एथ तो यहां पर पूरी कहते हैं ना कि डिबेट स्टाइट आप है लेकिन मार्केट उपर जाता है जब पिटकॉईल उपर जाता है तब बिल्कुल भी बिटकॉईन की तारिफ नहीं होती है यह reality है आज की rate में ठीक है overall Google Google जूट नहीं बोल सकता Google का data जूट नहीं बोल सकता Google का data ही बता रहा है कि लोग कितना interest ले रहे हैं Bitcoin के अंदर search करके क्योंकि search करना किसी term को वो बताता है कि लोग कितने ज़्यादा interested है तो next time बात करेंगे जो आज event है उनकी timings क्या है तीन event है यह थीरिम का upgrade होने वाला है और दो event है CPA data और FOMC minutes क्योंकि बहुत सारे लोगों के question रहते हैं कि किस time CPA data आएगा किस time FOMC minutes आएगे तो CPI data की जहां तक मैं बात करता हूँ शाम को 6 बज़े इवनिंग में 6 p.m. जो है आप तयार रहेगा ठीक 6 बज़ते ही CPA data रिलीज हो जाएगा और FOMC के minutes आएगे रात को 11.30 p.m. के उपर रात को 11.30 बज़े यानि 5 घंटे के बाद है न 5 घंटे के बाद जो है जो CPA data आएगा उसके 5 घंटे के बाद यहाँ पर रिलीज होगा FOMC का minutes तो दोनों का combination बहुत अच्छा है देखते हैं मार्किट्स पे क्या impact रहेंगे क्या इस बार inflation कम होके आएगा या बढ़के आएगा यह देखना बहुत ज़रूरी नेक्स्टम बात करेंगे थोड़ा whales की activities के बारे में क्या shopping कर रही है whales अगर आप देखो ethereum whale blue whale 0088 just about 23,000 compound coin COMP भी आप बोल सकते हो 1 million dollar की value है 23,000 compound coin इस whale ने अपने bag में अड़ कर रहे इसके लावा ethereum whale tom riddle लिया हाँ पर tom riddle ने भी अच्छा transaction किया है लेकिन ये transaction हुआ है SNX को लेगे synthetics भी आप बोल सकते हो 6,67,000 synthetics अपने bag में अड़ किया है 1.7 million dollars की value है इसके लावा एक transaction हो रहा है blue whale 0088 just about 2,83,000 LPT live peer भी आप बोल सकते हैं इसको और ये 1.9 million dollar के 2,83,000 जो है यहाँ पर LPT coin करीदे हैं इस whale ने next नम बात करेंगे Cardano ADA के बारे में Cardano whales are on a shopping spree over past two weeks पिछले दो हफतों के अंदर they have scooped up 560 million ADA tokens जिनकी value है 218 million dollars की मतलब Cardano whales ने पिछले दो हफते के अंदर पिछले 15 दिन के अंदर 507 million ADA खरीदे हैं जिनकी value 218 million dollars की है तो थोड़ा ADA पर फोकस करें क्योंकि ADA whales, Cardano whales active है Cardano को लेके next नम बात करेंगे Shiba Inu के बारे में Shiba Inu का burn rate फिर से 1000% यहां पर बढ़ चुका है और पिछले 24 गंटे में 35 million only 35 million tokens बढ़ हुआ हैं जो कि बिलकुल भी enough नहीं है है ना spike ज़रूर ले रहा है लेकिन अगर यह burn rate इतना बड़ा spike ले इतना बड़ा number दिखा है और यह number तभी दिखेगा जब नीचे का number बढ़ेगा और नीचे का number बढ़ाने के लिए monthly and quarterly burn start करना बहुत ज़रूरी है कोशिश हमारी है कि जल्दी से जल्दी शिभा इनों के monthly and quarterly burn start हो last and final update है conflux को लेगे cfx को लेगे जो january month से लेगे अब तक बहुत अच्छा पम कर चुका है कल भी आप देख रहे होंगे gainer list में बना हुआ था तो decoin ने यहाँ पे list कर दिया conflux cfx को decoin will list cfx usdt on 12 April यनि आज यहाँ पे एक नई listing हम को देखने को मिलेगी cfx की ठीक है तो यहाँ पे आप देख सकते हो withdrawals जो है यहाँ आपे कल से start हो जाएंगे और trading आज से शुरू हो जाएगी तो एक नई listing conflux की होती हुई decoin के ऊपर तो आज की इस वीडियो को करते हैं ही पेंड किसी भी crypto में आप invest कर रहे हैं हमेशा अपनी research करें वो बहुत जरूरी होती है telegram twitter के links हैं description में join जरूर करें कोई update मिस नहीं होगा मिलते हैं next video में तब तक के लिए bye bye take care